Hlw friends, तो जो Bsc first year chemistry का जो हम Unit 4 देख रहे हैं Introductory Medicinal chemistry, ठीक है, तो आज हम उसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण, ठीक है, Retrosynthesis analysis के बारे में देखने वाले हैं। तो बहुत ज़्यादा आसानी देखेंगे, इसमें देखेंगे हम सिंथॉन्स कैसे बनते हैं, बॉन्ड कैसे ब्रेक होता है। तो टॉपिक भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण के बारे में। तो देखो रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण होता क्या है, तो देखो आपको पता है हम पढ़ रहे हैं ड्रग के बारे में, दवा के बारे में। इस चैप्टर में हम दवा के बारे में पढ़ रहे हैं, ड्रग के बारे में, ठीक है। तो देखो ये क्या होता है रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण, इसके अंतर्गत कार्बनिक संश्लेषण की योजना बनाने में समस्याओं को हल करने की एक तकनीक है। मतलब आपको कार्बनिक संश्लेषण बनाने के लिए यह समस्याओं को हल कर देता है। कैसे, अभी देखते हैं क्या है ये कार्बनिक संश्लेषण। थोड़ा शब्द जो है थोड़ा कठिन लग रहा है, अभी समझ में आएगा। देखो एग्जाम्पल से समझेंगे तो आगे समझ में आएगा। देखो अब हमें पता है ड्रग्स, दवा, ठीक है, तो इसका जो सॉल्ट मतलब, ठीक है, तो हमें क्या पता चला ड्रग्स का एक जो छोटा मॉलिक्यूल होता है, छोटा अणु होता है, वो होता है लक्ष्य अणु, टारगेट मॉलिक्यूल, ठीक है। इसके बॉन्ड को ब्रेक करना ही रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण कहलाता है। इसके बॉन्ड को तोड़ना, ब्रेक करना मतलब बॉन्ड हमें तोड़ना है। देखो अभी आगे समझ में आएगा, बस धीरे धीरे थोड़ा सा आपको वीडियो देखना पड़ेगा तभी समझ में आएगा। तो देखो आपका ये है, हमने क्या लिया है, ये आपका टारगेट मॉलिक्यूल है, लक्ष्य अणु है, ठीक है। लक्ष्य अणु आपको दिख रहा है, इस पे देख सकते हो ये एन ओ टू एक सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है। अब हमें करना क्या है, इसके बॉन्ड को हमें तोड़ना है, ठीक है। इसके बॉन्ड को हम क्यों तोड़ रहे हैं, क्योंकि हमें पता करना है किससे मिलकर बना है, कैसे बन गया है आपका ये जो आपका है लक्ष्य अणु टारगेट मॉलिक्यूल जो आपका ड्रग है ये कैसे बन गया है। तो हमें इसका पता लगाने के लिए हम रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण, Retrosynthesis analysis का प्रयोग करते हैं। तो देखो जब हम इसको बॉन्ड को तोड़ेंगे तो देखो यहाँ पर से बेंजीन आपका जब बॉन्ड टूट जाएगा तो यहाँ पे एन ओ टू जो इससे जुड़ा हुआ है, एन ओ टू अपना इलेक्ट्रॉन लेके निकल जाएगा, जिससे एन ओ टू पे माइनस लग जाएगा और इस बेंजीन रिंग पे प्लस लग जाएगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन इसने इसको दे दिया कि जाओ तुम निकल जाओ यहाँ से। तो इसने क्या, जब कोई इलेक्ट्रॉन ले लेता तो वो क्या करता है, उसके ऊपर चिन्ह माइनस का लग जाता है और जो देता है उसके ऊपर पॉजिटिव लग जाता है। तो बेंजीन रिंग के ऊपर पॉजिटिव लग चुका है और इसके ऊपर एन ओ टू माइनस लग चुका है। तो अब हमें पता चल गया कि ये जो हमारा लक्ष्य अणु टारगेट मॉलिक्यूल था ये किस किस से मिलकर बना था, इससे और इससे, इससे इससे मिलकर बना था। आप देखो हमें पता है बेंजीन प्लस और एन ओ टू माइनस से मिलकर तो बना है, लेकिन अगर इसका अगर इसे देखें कि कैसे मिलकर बना है तो देखो अगर बेंजीन प्लस है तो हम इस पर अगर डायरेक्ट बेंजीन लिख दें इसे, और आपका एन ओ टू है तो ये किससे कैसे बना होगा आपका नाइट्रोबेंजीन, ठीक है, इसका नाम होता है नाइट्रोबेंजीन। तो ये कैसे बना होगा, तो अगर इसकी बात करें तो देखो अगर हम इस पर एच ओ का ओ एच का मतलब ओ एच इस पर और जोड़ दे तो हमारा क्या बन जाएगा एच एन ओ थ्री, क्या बन जाएगा एच एन ओ थ्री। आप ही ध्यान से समझो, देखो अब एच एन ओ थ्री बन चुका है हमारा। आप देखो अगर हम इस बेंजीन को और इस एच एन ओ थ्री को जोड़ दें, इस बेंजीन को और इस एच एन ओ थ्री को जोड़ दें तो देखो यहाँ पर से क्या एक OH निकल जाएगा, OH निकल जाएगा ना, और यहाँ से क्या होगा, एक हाइड्रोजन निकल जाएगा जो कि बना लेगा जल, ठीक है, क्या बना लेगा, जल। और हमारा यहाँ पे जो बेंजीन है, ये बेंजीन के साथ क्या लग जाएगा, NO2। तो हमें पता क्या चल गया, नाइट्रोबेंजीन जो हमारा लक्ष्य रूप टारगेट मॉलिक्यूल था, ये कैसे मिलकर बना, बेंजीन और नाइट्रिक अम्ल से। तो ये होता है आपका रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण के विश्लेषण में, ठीक है। तो आप समझो अब क्या हुआ इस पे, इस पे हुआ क्या, देखो आपको क्या करना है, ये जो आपको टारगेट मॉलिक्यूल दिया गया है, इसके आपको क्या बनाने, दो सिंथॉन्स बनाने की, किससे मिलकर बना है, इसके बॉन्ड को आपको तोड़ना है, ठीक है, बॉन्ड को ब्रेक करना है। बॉन्ड को हमने तोड़ा तो हमें दो सिंथॉन्स मिले, दो सिंथॉन्स मिले। अब इन सिंथॉन्स को देखना है कैसे, मतलब ये तो अभी छोटे प्रारूप हैं जिससे ये बने होंगे, ठीक है। तो अब ये किससे बने होंगे, बेंजीन पॉजिटिव है तो बेंजीन से बना होगा, और अगर NO2 माइनस की बात करें तो ये किससे बन सकता है, HNO3 से, ठीक है, HNO3 से, जिसमें H O H माइनस और NO2 माइनस, ठीक है, O H, O H और NO2 होगा, ठीक है। तो ये आपका ध्यान गया हम HNO3 और बेंजीन, ठीक है। तो बेंजीन और HNO3 से जो मिलकर बने होते हैं इन्हें कहते हैं सिंथेटिक एक्विवेलेंट्स, ठीक है, सिंथेटिक एक्विवेलेंट्स कहते हैं। इन्हीं दोनों से मिलकर ये आपका टारगेट मॉलिक्यूल बनता है। तो हमें क्या पता चला है टारगेट मॉलिक्यूल कैसे बना, कैसे बना, तो देख सकते हो इन सिंथेटिक इक्विवेलेंट से मिलकर बना होता है, देख सकते हो बेंजीन और नाइट्रिक अम्ल से मिलकर बना होता है। और इसको जब हमने बॉन्ड को तोड़ा तो हमें क्या मिले, दो सिंथॉन्स मिले। अब आगे थोड़ी पढ़ते हैं जिससे आसानी से समझ में आए। तो देखो एक सिंथ, एक रेट्रोसिंथेटिक कदम जिसमें दो सिंथोन बनाने के लिए एक बंध को तोड़ना पड़ता है, मतलब कि कदम से आप सीधा सीधा समझो कि रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण के अंतर्गत क्या होता है, दो सिंथोन बनाने के लिए एक बंध को तोड़ना पड़ता है। हमें इन दोनों सिंथोन्स को बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बॉन्ड को तोड़ना पड़ेगा, ठीक है। रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण के अंतर्गत ये होता है, ठीक है। तो यही कहा गया रेट्रोसिंथेटिक कदम या रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण जिसमें दो सिंथोन बनाने के लिए एक बंध को हमें तोड़ना पड़ता है। और ये क्यों तोड़ा जाता है, इसका टारगेट या इसका लक्ष्य क्यों तोड़ा जाता है, एक संरचनात्मक सरलीकरण है, जिससे कि मतलब अणु सरल हो जाए, कैसे मिलकर वो बना वो हमें पता चल जाए। देख सकते हो इसका टारगेट या लक्ष्य क्यों, मतलब हम इसके बाद ये रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण कर रहे हैं इसलिए कर रहे हैं, इसका टारगेट ये है कि संरचनात्मक सरलीकरण हमें पता चल जाए कि कैसी इसकी संरचना रही होगी, कैसे ये बना होगा, ठीक है। तो कैसे बना होगा, इसीलिए सिंथॉन्स का सिंथॉन्स बनाए जाते हैं कि हमें पता चल जाए कि कैसे ये बना होगा, ठीक है। तो हमें किसी भी ड्रग का पता लग सकता है कि किससे बना होगा, इसलिए आपका रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण होता है। तो देख सकते हो कार्बनिक संश्लेषण की योजना बनाने की समस्याओं को हल करने के लिए कि मतलब कार्बनिक संश्लेषण आसानी से हो जाए, इसको हल करने के लिए आपका रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण किया जाता है, ठीक है। तो देख सकते हो आप इसके बॉन्ड को हमने ब्रेक किया, दो सिंथॉन्स बना और ये आपका सिंथेटिक इक्विवेलेंट्स हो गया, ठीक है। और ये आपका लास्ट में क्या बन गया जाके, इसका हमने क्यों किया, क्योंकि इसका टारगेट एक संरचनात्मक सरलीकरण है कि आसान हो जाए, सरलीकरण का मतलब सरल हो जाए, आसान हो जाए, ठीक है। तो ये बात थी आपका किसकी, रेट्रोसिंथेटिक विश्लेषण, Retrosynthesis analysis की, ठीक है। तो भाई टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट था, तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा।
और हम इसकी सारी यूनिट पढ़ चुके हैं, यूनिट फोर रह गई थी तो इसलिए यूनिट फोर पढ़ रहे हैं। यूनिट एट तक हमारी सारी कंप्लीट हो चुकी है, तो आप प्लेलिस्ट पे जाके चेक कर सकते हो। Okay, thanks for watching this video.